हेलो मेरा नाम है श्रेस और मैं आप सबका स्वागत करता हूँ मेरी कुकिंग चैनल में जिसका नाम है कुक विश्रेस और आज हम बनाएंगे कैरी वाली दाल इंडिया में दाल को कमफ़र्ट फूड माना जाता है और हर एक घर में दाल की अपनी ही रेसिपी होती है और वैसी ही एक डाल मैं लेके आया हूँ जो है कैरी वाली दाल जहाँ पे कैरी का मतलब होता है कच्चा आम तो आज हम बनाएंगे कच्चे आमके फ्लेवर वाली खटी मीखी डाल जिसका फ्लेवर बहुत ही यूनिक है खाने में ये बहुत ही लजीज है और बनाना उतना ही आसान तो चलिए बनाना स्टार्ट करते है कैरी वाली डाल अगर आप मेरी चैनल पे नए है तो प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल and hit the bell icon तो कैरी वाली डाल बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे डाल मैंने यहाँ पे लिए एक कप तूर डाल जिसको मैंने 15-20 मिनिट तक भिगो के रखा हुआ था उसके साथ जाएगी आधा कप मसूर डाल जिसको भी मैंने 15-20 मिनिट तक भिगो के रखा हुआ था और उसके साथ हम डाल देंगे 1-4 cup जितनी मूंग डाल जिसको भी मैंने 15-20 मिनिट तक भिगो के रखा हुआ था अब हमें दाल को पकाना है, उसके लिए मैं इसमें डालूँगा 1 लिटर जितना पानी, अब इसमें जाएंगे 1 फोर्ट कब जितने कच्चे आम के टुकडे जिसको मैंने स्किन उतार के काट लिया है, इसके साथ हम डालेंगे नमक और हलके पीले रंग के लिए इसमें जिससे हल्दी और नमक डाल के साथ अच्छे से मिल जाए और सारी डाल भी आपस में अच्छे से मिल जाए, श्टर करने के बाद हम प्रशर कुकर को बंद कर देंगे और बाकी का काम कुकर पे छोड़ देंगे, हम इसे तीन विसल होने तक पकाएंगे, तीन विसल के बाद ह हमें इसे थोड़ा ठंडा होने देना है ताकि उसके अंदर का pressure release हो जाए उसके बाद हम pressure cooker को खोल देंगे हमारी दाल अच्छे से पक चुकी है इसमें आम का flavor भी अच्छे से आ चुका है और हल्दी की वज़े से इसका रंग भी एकदम bright yellow है अब हम whisk की मदद से इसको अच्छ की तैयारी करेंगे तड़के के लिए मैं heavy bottom pan को ले लूँगा और उसमें मैं डालूँगा ground nut oil oil के बाद हम इसमें डालेंगे आधा tablespoon जितनी राई राई को हमें अच्छे से splatter होने देना है उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा tablespoon जितना जीरा जैसे ही जीरा splatter होता है इसमें जाएंगे 10-12 कड़ी पत्ते और साथ में जाएगी pinch of hing और साथ में एक spicy kick के लिए एक लाल मिर्च हम डालेंगे जिसको मैं तोड के डालूँगा मसालों के बाद इसमें जाएगा 1-4 cup finely sliced onion आप onion को chop करके भी डाल सकते हो अब हमें onion को stir करते हुए पकाना है हम onion को हलका सा caramelize या फिर हलका सा brown होने तक पकाएंगे जिससे onion थोड़ी से sweet भी हो जाएगे और उसका flavor अच्छे से डाल में आएगा करीबन 5 मिनिट stir करने के बाद onion अच्छे से caramelize हो गया है अब हम इसमें डालेंगे 2-3 finely chopped green chilies chilies के साथ इसमें जाएगे powder मसाले हम इसमें डालेंगे 1-4 teaspoon जितनी healthy powder और उसके साथ जाएगा half teaspoon जितना धनिया powder अब हम इसे 1-2 मिनिट तक saute करेंगे ताकि chilies और powder मसाले अच्छे से पक जाए यहाँ पे इसका saute होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि यहाँ पे यह कच्छे रह जाते है तो इसके बाद हम जो डाल डालेंगे उसमें उसका कच्छा flavor आएगा जो बिलकुल अच्छा नहीं लगता है जैसे ही मसाले saute हो जाएगे हम उसमें डालेंगे डाल जो हमने पहले से ही कच्छे आम के साथ boil करके रखी हुई है हम डाल को अच्छे से stir करेंगे ताकि सारे मसाले डाल के अंदर अच्छे से mix हो जाए जिससे मसालों का सारा flavor डाल में आ जाएगा अब मैं यहाँ पे add करूँगा एक कप जितना पानी आप डाल की consistency अपने हिसाब से रख सकते हो क्योंकि मुझे दाल थोड़ी सी पतली चाहिए मैं इसे चावल के साथ सव करूँगा तो मैं इसमें पानी add कर रहा हूँ पानी डालने के तुरन बाद हम इसको फिर से एक बाद stir करेंगे ताकि पानी और डाल अच्छे से मिल जाए उसकी consistency एकदम सही हो जाए और बाद में हम उसको कम से कम 8-10 मिनिट तक कुक करेंगे ताकि सारे flavors आपस में mix हो जाए आपस में मिल जाए इसके बाद हम उसमें डालेंगे 1-4 cup जितना गुड आप powder जगरी भी use कर सकते हो गुड डालने के बाद हम उसको फिर से एक nice टर देंगे ताकि गुड अच्छे से अंदर पिगल जाए अच्छे से melt हो जाए उसके साथ अच्छे से मिल जाए हमारी दाल का flavor एकदम खटा मीठा होगा आम से उसकी खटा साएगी गुड उसको मीठा बंदेगा और हलकी सी spicy निसके लिए हमने चिलीज भी डाली है तो कुल मिलाके हमारी एक खटी मीठी हलकी सी spicy दाल बनके ready होगी जो बहुत ही अच्छी लगेगी गुड अच्छे से melt हो चुका है अब हम उसको season करेंगे इसके लिए हम उसमें डालेंगे salt salt डालने के बाद हमें इसको फिर से हिलाना है ताकि salt इसके अंदर अच्छे से मिल जाए आप डाल को तब तक पकाए जब तक आपको आपके डाल की consistency जैसी चाहिए थी वैसी ना हो जाए मुझे यहाँ पे थुड़ी सी पतली डाल चाहिए तो मेरे लिए डाल यहाँ पे almost ready है इसको finish करने के लिए और एक freshness देने के लिए मैं इसमें डालूँगा कटा हुआ धनिया धनिया डालने के बाद हम उसको एक final stir देंगे हमारी केरी वाली डाल बनके ready है इसमें आम का अच्छा सा खटा flavor है साथ में जैगरी से मीठा पन है और उसकी consistency भी एकदम सहीं है और इसका bright yellow रंग है जैसा हमें चाहिए था अब हम उसको serve करेंगे डाल को serve करने के लिए मेरे पास एक bowl है मैं dollop by dollop डाल को इसके अंदर निकालूँगा और इसके बाद मैं उससे धनिया से गानिश करूँगा डाल serve होने के लिए ready है हम इसे simple steam rice के साथ serve करेंगे आपको ये recipe कैसी लगी है आप नीचे comment करके भी बता सकते हैं अगर आपको ये video पसंद आई हो तो इसे like कीजे, share कीजे और मेरी चैनल को subscribe कीजे और ऐसी ही video के लिए bell icon को दबाना ना भूले तो मैं आपको मिलता हूँ अगले video में ऐसी ही एक आसान recipe के साथ तब तब कीजे कुकिंग